चलिए आज हम देखेंगे अजय सिंह रावत जी की पुस्तक से संबंधित टेस्ट सीरीज का पार्ट सेकंड। यहाँ भी हम देखेंगे पच्चीस प्रश्नों को। जहाँ पर कल का टेस्ट खत्म हुआ था वहीं से ये शुरू होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। कल का हमारा अंतिम प्रश्न था, गोपेश्वर त्रिशूल लेख में कितने नागवंशीय शासकों के नाम मिले हैं? तो गोपेश्वर त्रिशूल लेख में कितने नागवंशीय शासकों के नाम मिले हैं? तो इसका सही आंसर था, यहाँ से हमको मिले थे चार नागवंशी शासकों के नाम। हमारा आज का पहला प्रश्न है, गोपेश्वर त्रिशूल लेख में अंकित नाम नहीं है। तो इन चारों में से कौन सा एक नाम गोपेश्वर त्रिशूल लेख में अंकित नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा वंशी नाग। वंशी नाग जो नाम है वो गोपेश्वर त्रिशूल लेख में अंकित नहीं है। वहाँ पर जो नाम है वो है स्कंद नाग, विभु नाग, अंशुनाग के साथ साथ वहाँ पे एक और नाम है गणपति नाग। गणपति नाग ये वहाँ पे चौथा नाम है, जबकि वंशी नाग नहीं है। अगला हमारा प्रश्न, कनिंघम ने किसे काशीपुर माना है? तो इतिहासकार कनिंघम ने किसे काशीपुर माना है इन शहरों में से? तो बख्शी, योशी, गोविषाण में से गोविषाण को उसने काशीपुर माना है, जबकि जो बख्शी है वो नानक मत्ता का पुराना नाम है, नानक मत्ता का ही पुराना नाम है, जबकि योशी जोशी मठ का, जबकि योशी जोशी मठ का पुराना नाम है, जोशी मठ, और ये बख्शी है नानक मत्ता का, नानक मत्ता। अगला हमारा प्रश्न, उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राजवंश था। तो उत्तराखंड का पहला ऐतिहासिक राजवंश किसे माना जाता है? तो उत्तराखंड का पहला ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है कार्तिकेयपुर साम्राज्य को। अगला प्रश्न, सर्वाधिक ताम्रपत्र किस कार्तिकेयपुर शासक के मिले हैं? तो हमें जो सर्वाधिक ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं कार्तिकेयपुर, कार्तिकेयपुर राजवंश में वो किस शासक के हैं? तो ये थे ललित सूर देव के। अगला हमारा प्रश्न, स्टडीज इन स्कंद पुराण किसकी रचना है? तो स्कंद पुराण में जो उत्तराखंड का जिक्र मिला है इसलिए इस किताब का नाम पूछा गया है। स्टडीज इन स्कंद पुराण किसकी रचना है? तो ये है doctor A B L Awasthi की। अगला हमारा प्रश्न, गढ़वाल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग मौलाराम ने किया, किसका मानना है? तो इन चारों में से एक इतिहासकार का ऐसा मानना है कि गढ़वाल शब्द का जो पहला प्रयोग था वो मौलाराम ने किया, तो ये मानना था शिव प्रसाद डबराल का। हालांकि बाद में मौलाराम से पहले इस शब्द की उत्पत्ति का पता चल लगता है, लेकिन शिव प्रसाद डबराल ने माना कि मौलाराम ने इस शब्द का पहला प्रयोग अपनी कविताओं में किया था। अगला प्रश्न, गियर्सन ने उत्तराखंड का आदि निवासी कहा है। तो जो गियर्सन जो हमारे भाषाविद भी हैं, इन्होंने किस जाति को भारत का आदि, उत्तराखंड का आदि निवासी माना है? तो गियर्सन ने उत्तराखंड का आदि निवासी माना है किरात जाति को। अगला हमारा प्रश्न, काव्य मीमांसा किसकी रचना है? तो काव्य मीमांसा में भी उत्तराखंड का जिक्र आया है, तो काव्य मीमांसा जो रचना है वो है कवि राजशेखर की। अगला हमारा प्रश्न है, कोल अथवा मुंड भारत की प्राचीन जनजाति है, किसका मानना है? तो गियर्सन ने तो माना कि किरात उत्तराखंड की प्राचीनतम जनजाति है, लेकिन कोल अथवा मुंड भारत की प्राचीनतम जनजाति है ये माना था शिव प्रसाद डबराल ने, जिनको हम चारण भी कहते हैं। अगला हमारा प्रश्न, मिस्रवासियों की भांति मृतकों के साथ प्रिय वस्तुओं को दफनाने की प्रथा किस जाति के लोगों में देखी जा गई है? तो जैसे मिस्रवासी अपने प्रियजनों की मृत्यु पर उनके साथ कई सारी ज़रूरत की वस्तुएँ भी दफना देते थे, तो ऐसी एक प्रथा उत्तराखंड में भी की जाती करती थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा शक जाति में ये प्रथा प्रचलित थी। अगला हमारा प्रश्न, कनिंघम ने कत्यूरी राजाओं की राजधानी माना है। तो कनिंघम ने कत्यूरी राजाओं राजाओं की राजधानी जो माना है वो माना था लखनपुर को। अगला हमारा प्रश्न, हिमालय का ऐतिहासिक वंश कत्यूरी भी शकों से संबंधित था, किसका मानना है? तो हिमालय का ऐतिहासिक वंश कत्यूरी राजाओं से ही कत्यूरी भी शकों से ही संबंधित था, तो ऐसा मानना है राहुल सांकृत्यायन का, जो कि एक घुमक्कड़ लेखक हैं। अगला प्रश्न, कत्यूरियों की शीतकालीन राजधानी थी। तो कत्यूरियों की शीतकालीन राजधानी इनमें से क्या थी? तो ये थी ढिकुली। अगला प्रश्न, प्रथम कत्यूरी नरेश था। तो कत्यूरी नरेशों में हमने देखा कि ती, हम देखते हैं कि तीन परिवारों के चौदह राजाओं ने शासन किया था प्रारंभिक तौर पर। तो बसंत देव कत्यूरी पहले कत्यूरी नरेश थे। अगला अगला प्रश्न, कार्तिकेयपुर नरेशों से संबंधित आठ अभिलेखों में कौन सी लिपि उत्कीर्ण है? तो कार्तिक कार्तिकेयपुर नरेशों से संबंधित जो आठ या नौ अभिलेख मिले हैं उनमें कौन सी लिपि उत्कीर्ण है? तो यह कोटिला लिपि वहाँ पर उत्कीर्ण है। अगला प्रश्न, कत्यूरी सेना में गौलमिक था। तो किसको गौलमिक कहा जाता था कत्यूरी सेना में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पैदल सैनिक। पैदल सैनिक को यहाँ गौलमिक कहा जाता था। अगला प्रश्न, कत्यूरी राज्य में उपरिक था। तो कत्यूरी राज्य में जो उपरिक था वो क्या था? किस पद के लिए हम उपरिक शब्द का प्रयोग करते थे कत्यूरी राज्य में? तो राज्यपाल के लिए उपरिक शब्द का प्रयोग किया जाता था। अगला प्रश्न, चंदवंश का संस्थापक सोमचंद था, किसका मत है? तो किसका मत था कि चंदवंश का संस्थापक सोमचंद था? तो ये मत है एटकिंसन और बद्रीदत्त पांडे दोनों मानते हैं कि जो सोमचंद है वो चंदवंश का पहला समर पहला शासक था। अगला हमारा प्रश्न है, चंदवंश का संस्थापक थोहर चंद था। तो कौन मानता है कि चंदवंश का संस्थापक थोहर चंद था? तो ये डब्ल्यू फ्रेजर, फ्रांसिस हैमिल्टन दोनों ही मानते हैं कि चंदवंश का संस्थापक थोहर चंद था। डब्ल्यू फ्रेजर ने भी माना है और फ्रांसिस हैमिल्टन ने अपनी पुस्तक किंगडम ऑफ नेपाल में ये बात कही है, जबकि फ्रेजर ने report on Kumaon and Garhwal में ये बात लिखी है। अगला प्रश्न, क्रांचल देव का 1223 के बालेश्वर मंदिर लेख में कितने मांडलिक राजाओं के नाम मिले हैं? तो मांडलिक राजा का मतलब होता है जो किसी बड़े राजा के अंतर्गत शासन करते हैं। तो क्रांचल देव के जो बालेश्वर मंदिर लेख में हमें दस राजाओं, दस मांडलिक राजाओं के नाम प्राप्त होते हैं। अगला प्रश्न, किस चंद को सौर का विजेता कहा जाता है? तो सौर पिथौरागढ़ का एक भाग जो नेपाल और पिथौरागढ़ के बीच में स्थित है, तो सौर का विजेता माना जाता है ज्ञानचंद प्रथम को, जबकि सौर पर एक बड़ा आक्रमण किया था भारती चंद ने।
विदुषी स्त्री भागा धौनियाल के साथ किस चंद ने द्वंद्व युद्ध किया? तो किस चंद का द्वंद्व युद्ध एक विदुषी स्त्री के साथ प्रसिद्ध है जिसका नाम भागा धौनियाल था? तो ये था भारती चंद का द्वंद्व। अगला प्रश्न, कटकुनौला नामक स्थान कहाँ स्थित है? तो कटकुनौला जो नामक स्थान है वो स्थित है पिथौरागढ़ में, और इसका नाम इसलिए पड़ा कि भारतीय चंद की सेना यहाँ से होते हुए डोटी पर अटैक करने के लिए गई थी और यहाँ पर इन्होंने विश्राम किया था। अगला हमारा प्रश्न, मणकोटी राज्य को चंद साम्राज्य में किसने मिलाया? तो मणकोटी राज्य को चंद साम्राज्य में मिलाने वाला शासक था बालू कल्याण चंद्र, और मणकोटी राज्य को चंद साम्राज्य में मिलाने के बाद इसने राजधानी परिवर्तन भी किया था। राजधानी ये ले आया था चंपावत से अल्मोड़ा। ठीक है, हमारा अंतिम प्रश्न है आज का, रुद्रचंद ने अकबर की अधीनता कब स्वीकार की? तो रुद्रचंद जो एक चंद शासक थे, उन्होंने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी पंद्रह सौ सतासी में। ये अकबर से मिलने गए भी थे, ये लाहौर में अकबर से मिला था और इसने पंद्रह सौ सतासी में अकबर की अधीनता स्वीकार की और अकबर ने इसे जो नाम कहा वो कहा था जमींदार। जमींदार नाम से इसका जिक्र आया है अकबर की अकबरनामा में। ठीक है ठीक है, तो ये इतिहास के हमारे प्रश्न।